यह जितना बड़ा देखने में लग रहा है उतना easy question है देखे कैसे कहा रहा है कि रहा है इन पोटाटो रेस बकेट इस प्लेस आट स्टार्टिंग पॉइंट चलो भई एक बाल्टी रखी हुए एक बकेट रखी हुए है तो यहां हम एक बकेट को रखते हैं यह एक बकेट है यह स्टार्टिंग पॉइंट पर रखी हुए बकेट यह स्टार्टिंग पॉइंट एस एस के आपका स्टार्टिंग पॉइंट है कह रहा है कि विच इस फाइव मीटर फॉम दा फर्स्ट पॉटाटो ठीक है पहला पॉटाटो जो रखा हुए है वो इसस्टार्टिंग आप बोल सकते हो कि जो आपका bucket है जो कि starting point पर रखा है ये bucket first potato से 5 meter पर रखा हुआ तो suppose first potato यहां पर रहे कहीं यह first potato है ठीक है पीवन पीवन क्या है first potato तो पीवन से यह bucket कितना distance पर रखा है पहले तो हम एक लाइन ड्रोगर लेते हैं से straight क्योंकि जितने भी potato रखें होंगे वो सभी straight line में रखें होंगे ठीक है तो यह distance कितना है यह distance से कितना five meter correct first potato का कहां से starting point से starting point का कहां से first potatoes okay and the other potatoes are placed three meter apart in a straight line मतलब इसी straight line में अब जो प्रटाटो रखें होंगे वो 33 meters पर रखें होंगे तो सो चो फाइव अगर इतना है तो five से थोड़ा सा कम यानि कि तो जो second potato होगा वो यहां रखा है और first potato second potato के बीच का distance कितना है three meter समझ महीं बाद तो यह कितना हो गया मैं unit नहीं लिख रहा हूँ बस मैं three लिख रहा हूँ आप समझ लीजेगा ठीक है फिर third potato यहां रखा हुआ है point p3 पर correct और यह third potato यह second से three meter की distance पर फिर fourth potato रखा होगा इसी तरीके से four potato potato भी जो है third से आपका कितने distance पर होगा three meter पर क्या रहा है कि आगे पढ़िए there are ten potatoes in a line ठीक है तो इसी लाइन में total कितने पटाटों है तो मिर पाद इत्ती जगा तो नहीं है देखते हैं यहां पी 5 यहां पी 6 आ जाएगा वैसे तो यहां पी 7 और यहां पर पी 8 और यहां पर पी 9 और लास्ट में यहां यहां पी 10 और यह सभी जो डिसन्स है दो प्रॉट्टाटों के बीच का फी 3 मीटर बस शुरुवात में distance starting point से फस्प्रॉट्ट फटाटों का फाइव मीटर है बस तो ये भी 3 है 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 और ये भी 3 है और ये भी 3 है अब देखिए इस question में आपको बोलता क्या है कोई गॉपेटेटर करें यहां से स्टाट करेगा फिर क्या करेगा जातार यह तो सबसे पहले क्या होगा इसको उठाएगा पीवन को और ले आगे बकेट में रख देगा तो बताओ कितना चला ये ये जो कॉंपटीटर है या जो भी कॉंपटीटर में कॉंपटीशन में क्योंकि यहां पर शी का यूज के जो भी लड़की है यहां पर बनी आपकी बुक में तो यह स्टार्टिंग पॉइंट से चलती है फर्स पोटैटो उठाती है कितना चली डिस्टेंस बताओ फाइव मीटर और वापस जाएगी बकेट में इस पोटैटो को डाल देगी तो वापस कितना चली 5 तो 5 प्लस 5 कितना हो गया 10 याने कि जो पहली बार इसने डिस्टेंस ट्रेवल करी वो कितनी को जी आँए मीटर ट्रेवल करी करेक्ट अब देखेंगे वापस यां गैप वापस कहां पहुद्गी पकेट तो गया अब यहां से वापस जाएगी और पोटैटो टू को उठायेगी तो यहां से स्टार्टिंग पॉइंट से पीटू तक कि डिस्टेंस कितनी है 5 प्लस 3, 8, समझ नहीं बात की नहीं, दिख रहा ना, यहां से S से P1 तक 5, और P1 से P2 तक 3, तो 5 प्लस 3, टोटल 8 मीटर हो गया, यहां से यहां तक, चाहिएं, तो 8 मीटर जाएगी, 8 मीटर वापस आएगी, तो टोटल डिस्टेंस कितना टरवल करेगी, 16 मीटर, बात समझ नही कि नहीं, और जब 8 गई, 8 वापस आई, तो फिर से यह दूसरे पटाटो को भी उसने कहां डाल दिया, बकेट में, अब लड़की वापस यहीं पहुच गई, शाडिंग पॉइंट पर, अब 3 पोटेटो उठाएगी, तो लड़की यहां से जाएगी, और P3 वाले यानिके 8, देखो 8 तो पहले ही यहां तक है, P2 तक, और 8 प्लस 3, 11, तो 11 मीटर जाएगी, और 11 मीटर आएगी, तो 11 प्लस 11, 22 मीटर टोटल डिस्टेंस हो गया, थर्ड टाइम, थर्ड पोटेटो भी डाल दिया, खतम, अब जैसे पोटेटो यहां डालेगी, यहां पहुच पोटेटो को उठाने में, उसको 24 मीटर डिस्टेंस टेवल करना पड़ेगा, बास समन्में ही कि नहीं, इस तरीके से करते-करते, वो जब लास्ट पोटेटो उठाएगी, यह टेनेथ, तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस टेवल करेगी, वापस इतना ही दिस्टेंस हैं, तो मैं अगर आपसे पूछू यहां पर, कि बताओ, ऐसे कितने टम्स आएंगे, तो आप बोलोग ऐसे टोटल टेन टम्स आएंगे, कि नहीं आएंगे, ठीक है, ओके, तो यह जो भी टेन टम्स आएंगे, इनका अगर मैं सम कर दूँ, तो मुझे यह पता चल जाएगा कि इस कॉंपेटीटर ने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, क्योंकि दिखिए, मैंने यहां पर जो लिस्ट ओफ नंबर बनाए हैं, इसमें जो फर्स लिस्ट ओफ नंबर है, वो टेन है, तो इस टेन में जाने का भी डिस्टेंस छुपा हुआ है, और आने का भी, तो ये एक एपी बनेगी, जिसमें कितने टम्स होंगे टोटल, टोटल, टेन टम्स, और ऐसा ही कुछ कुछ कोशन, यहां पर लिखा हुआ है, तो आप इसको पढ़ लीजेगा, ठीक है, एन इस इकोल्स टू कितना ले लेंगे हम, टेन ले लेंगे, दिखिए ना, पढ़ ल एन डिखी आखिए टंटेना ले लेंगे, बिखाऊ है, लना में, टेन ले ले लगे हम, टेन ले ले लेंगे, अब लिखिए पात्रू का समनिकाल लिख ए, तो क्या फ़ूमला लग जाएगा, SN इस इकोल ग WALL, 2 BA, 2 इन इस ब्रैक, 2 A plus, N व मैनस 1, into D, करेक्ट एस एन एन कितना है टैने तो टैन बाइट टू इन दा ब्रैकेट टू इन टू इन टू ए एक इतना है टैने तो यह फस्ट है और अगर कुछ बच्छे ध्यान से देख रहे हो यहाँ पर तो देखिए कन्फ्यूजन नहीं है यहां यह एक एपी बन रही कैसे 16-10 622-16 कितना आता है 628-22 6 यहने के कोमन डिफ्रेंस कितना है 6 है ओके तो 2 इंटू एक रोगे एक इतना है 10 फस्टम टैने तो 2 इंटू टेन ट्वेल्टी और प्लस एन की वैलू कितनी है एन की वैलू है टेन 10-1 9 इंटू डी डी कितना है 6 है तो यह हो जाए का आम लोगों का 10 प्रकेट में 69 ता कितना होता है 54 और 54 और प्लस 20 कितना हो जाएका 74 तो यह ब्रैकेट सौल हो गया तो 74 आ गया और 2 1s और 2 3s और 2 7s 37 इंटू 10 कितना हो जाएका टूटल 370 और यूनिट लिखना नहीं भूलेंगे तो यूनिट हम फाइनल इन लिखेंगे मीटर क्योंकि लिखेंगे देर्फोर अब कॉंपिटीटर विल रन आटोटल डिस्टेंस ऑफ 370 मेटर्स ऑके